सिर्फ पंद्रह दिन ये चीज खालो गुटनों में दर्द गिसे हुए जोड ग्रीज का सूकना कमर में दर्द जोडों में सूजन और बात रोग ठीक हो जाएगा नमस्कार दोस्तों ये जो चूरन आप देख रहें ना इस चूरन को एक चम्मस सुबह और एक चम्मस साम को अगर गुनगुने जल की साथ शेवन करते हैं तो गुटनी कमर हात और पैर में दर्द और शूजन जड़ से खत्म होता है जोडों का दर्द एक ही बार में खत्म हो जाएगा जैसे कभी था ही नहीं इसके लावा कमरदर्द घुटनों में ग्रीश सूखना या कमर जोड बात रोक सब ठीक हो जाएगा तो आए जानते हैं इस दिब चूरन को कैसी बनाना है और कैसी यूज करना है तो आपको लेना है एरेंड मून यानि अन्डी की जड़ यहां पर 20 ग् आपको लेना है बिधारे के पते सूखी हुए च्छाया में यहां पर 30 ग्राम आपको लेना है हड जोड की पौधा सूखा हुए यहां पर 20 ग्राम आपको लेना है सोना फाटा सियोना की च्छाल यहां पर 30 ग्राम आपको लेना है पीपल की च्छाल यहां पर अच्छी क्व इन सभी ओसदियों को खरल में डाल दो और खरल में डाल करके इतना कूटो कि यह कुटते कुटते महीन से महीन चूरन हो जाए कुछ इस तरीका से आपको महीन चूरन कर लेना है फिर जब यह महीन चूरन हो जाए ना तो इसे एक छन्नी में डाल करके अच्छे से च्छान ये चलनी से चुरन ही आप इस्तिमाल कर सकते हैं जब यह चलनी से चुरन च्छन जाए ना तो इसको एक डिब्बे में बंद करके रख लीजिए ताकि जरूरत पढ़ने पर प्रयोग में ला सकते हैं अब इसी कैशिश ये बन करना है आई एम समझ लेते हैं दोस्तो इस चुरन को आपको सुबह खाना, खाना खाने के बाद एक चम्मच चुरन को लेना और खा लेना है उपर से आपको हलका गुनगुना पानी पिलेना है ऐसा सुबह करना है और यही क्रिय आपको साम को भी दो रानी है साम को भी एक चम्मच चुरन आपको लेना है और मुह में डाल करके प्रूपर से आपको हलका गुनगुना पानी पिलेना है ऐसा अगर सुभह और साम आप रोजाने इस्तिमाल करते हैं तो कुछी दिनों में मात्र 15 दिनों में घुटने का दर्द गिसे हुए जोड ग्रीज का सुखना कमजूर जोड कमार दर्द बात रोग हाथ पैरों में सुन लगा हो और चैनल को सब्सक्राइब करें अगर नहीं हो तो धन्यबाद नमस्काल